तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ खस्ता समोसा बनाने की रेसिपी। तो इसको कैसे बनाया जाता है, चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले हम एक पैन लेंगे। आलू को मैंने पहले से ही बॉईल करके रखा है और उनको मैश कर लिया। तो अब इसमें तेल में हम हींग, जीरा, काली मिर्च डाल देंगे और इसको सौटे करेंगे। दो ग्रीन चिली कट करके डाल देंगे, थोड़े से धनिया के बीज और ये मटर को भी हम डाल देंगे। इसे दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम काली मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर, रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा अमचूर पाउडर और इन सबको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डाल देते हैं ये आलू और इसको भी अच्छे से भूनेंगे नमक स्वाद अनुसार। इन सब मसालों को हम अच्छी तरह से भून लेंगे। थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल देंगे। तो देखिए मसाला हमारा बन गया। अब ये मैंने आज एक कप मैदा लेकर उसमें थोड़े से अजवाइन, नमक और दो चम्मच घी डालकर डो तैयार कर लिया। अब इन डो की हम लोइयाँ तोड़ लेंगे। तो अब इसको हम बेल लेते हैं। तो समोसा सबको बनाना बहुत ही कठिन लगता है, बट इसमें बनाने में कोई नहीं है और घर में हेल्दी भी बनता है। तो अब इसको इस तरह से हमने पूड़ी को बेल लिया है। इस तरह से देखिए, अब हम इसको बीच से कट कर लेंगे। तो इस तरह से हम सारी पूड़ियों को तैयार करके रख लेते हैं। इस तरह से हमें पूड़ियाँ बना लेनी है। तो हमारी सारी पूड़ी बनकर तैयार हो गई हैं। इस तरह से अब हम इसको बीच से कट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने सारे कट कर लिए हैं। अब हम समोसा बना लेते हैं। तो फिलिंग हमारी तैयार है बिल्कुल। देखिए, अब हम इसको चारों तरफ से मैदा का घोल तैयार करेंगे। उसमें एक चम्मच मैदा और पानी डालकर घोल तैयार कर लेंगे और इसके चारों तरफ लगा लेंगे। देखिए इस तरह से ठीक से चिपका देंगे। अब इसमें हम फिलिंग को भर देंगे। तो फिलिंग हमारी भर गई है। अब इसको अच्छे से हम चिपका देते हैं। इस तरह से और इसको बीच से, तो इसी तरह से हम सारे समोसे बना लेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, तो इस तरह से हमने सारे समोसे हम तैयार कर लेंगे। तो फिर से देखिए, इसको हम ऐसे चिपका देंगे। फिर इसमें हम फिलिंग को भर देंगे। फिर हमको इसको बीच से थोड़ा सा प्रेस करते हुए मोड़ देंगे इस तरह से। तो इस तरह से हम समोसा अपने सारे तैयार कर लेंगे। अब गरम करेंगे हम ऑयल और इन समोसों को हम इसमें डीप फ्राई करेंगे। गैस की फ्लेम को हमें लो टू मीडियम रखना है, जिससे समोसे अच्छे से कुक हो जाएं। तो इसे हमें डीप फ्राई कर लेना है क्रिस्पी होने तक। तो इसको हम अलटते पलटते फ्राई करेंगे, जिससे ये दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन हो जाएं। इन्हें सेकने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो इसको हम धीमी आंच पर ही सेकेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे समोसे बनकर तैयार हैं। इस तरह से हम सारे समोसे बना लेंगे। निकाल लेते हैं हम एक प्लेट में और इसे ग्रीन चटनी या मीठी चटनी के साथ हम सर्व करेंगे। तो तोड़ के दिखाते हैं फ्रेंड्स, देखिए कितना टेस्टी समोसा बनकर तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।